So good morning guys, तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज के यानी कि 27 September के इंपॉर्टेंट Current Affairs को। तो ये मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। क्या है प्रश्न कि अभी September 2023 में किसे Dada Saheb Phalke life time achievement पुरस्कार से सम्मानित किया गया? तो आंसर होगा वहीदा रहमान को। तो सिनेमा के क्षेत्र में भारत का सर्वोच्च सम्मान इसे कहा जाता है दादा साहब फाल्के अवार्ड को, जिसके लिए अभी अभिनेत्री वहीदा रहमान को चुना गया है। आपको याद होगा इनसे पहले ये अवार्ड किसे मिला था? आशा पारेख को मिला था 2020 के लिए, और आप कह सकते हो वे ये सम्मान पाने वाली बावनवीं प्राप्तकर्ता बनी थी। तो वहीदा रहमान, इनको ये दादा साहब फाल्के अवार्ड 2021 के लिए मिलेगा, और कौन से नंबर का मिलेगा? तो तिरपनवा दादा साहब फाल्के पुरस्कार इनको मिलेगा, ये भी ध्यान रखना 2021 के लिए, और कौन से नंबर का? फिफ्टी थर्ड नंबर का। वहीदा रहमान जी से मैं आपको बता दूं दो पॉइंट्स और कि इन्हें पद्मश्री कब मिला था? 1972 में, और पद्म भूषण मिला था सन 2000 में, और अब 2021 के लिए मिल रहा है इनको दादा साहब फाल्के अवार्ड। अच्छा, अगर हम बात करें दादा साहब फाल्के अवार्ड ये पहली बार कब और किसे मिला था, ये प्रश्न आ गया तो, तो 1969 में मिला था ये किसे? देविका रानी को, और first lady of Indian cinema इन्हीं को कहा जाता है, देविका रानी को। अच्छा, लेकिन एक प्रश्न मैं आपसे पूछूं कि फादर ऑफ इंडियन सिनेमा किसे कहा जाता है, तो आंसर होगा दादा साहब फाल्के को ही। क्यों? क्योंकि उन्होंने भारत की पहली फुल लेंथ फीचर फिल्म बनाई थी 1913 में, जिसका नाम क्या था? राजा हरिश्चंद्र, और ये एक मूक फिल्म थी, यानी कि बिना आवाज की फिल्म थी। अच्छा, इसके अलावा कुछ और इंपॉर्टेंट अवार्ड्स मैं आपको रिवाइज करा दूं जो हमने 2023 में पढ़े थे, जैसे कि अभी अंतर्राष्ट्रीय मातृभाषा पुरस्कार किसे मिला? डॉक्टर महेंद्र कुमार मिश्रा को। आपसे पूछे 2023 का मार्कोनी पुरस्कार, जिसे दूरसंचार का नोबेल पुरस्कार भी कहा जाता है, ये मिला था हरि बालकृष्णन को। 2023 का प्रित्जकर पुरस्कार मिला था सर डेविड एलन चिपरफील्ड को। बत्तीसवां व्यास सम्मान 2022 का मिला था ज्ञान चतुर्वेदी को उनके उपन्यास पागलखाना के लिए। 2022 के लिए सरस्वती सम्मान मिला था शिव शंकरी को उनके उपन्यास सूर्यवंशम के लिए। और 2023 का एबल पुरस्कार मिला था लुइस कैफरेली को। अभी अंतर्राष्ट्रीय बुकर पुरस्कार 2023 जीता जॉर्जी गोस्पोडिनोव ने, ये बुल्गारिया के लेखक हैं, इन्हें इनके उपन्यास टाइम शेल्टर के लिए मिला ये अवार्ड। लोकमान्य तिलक पुरस्कार मिला था अभी नरेंद्र मोदी को। रेमन मैग्सेसे पुरस्कार 2023 में किस भारतीय को चुना गया था? तो उन भारतीय का नाम रवि कन्नन है। अभी गवर्नर ऑफ द ईयर 2023 चुना गया हमारे आरबीआई के गवर्नर शक्तिकांत दास को। और वन्य जीव वन्य जीव संरक्षण पुरस्कार 2023 जीता था आलिया मीर ने, ये जम्मू कश्मीर की है। तो इस प्रश्न में, ये प्रश्न इंपॉर्टेंट है वैसे तो, लेकिन इसमें 2023 के 11 और इंपॉर्टेंट प्रश्न मैंने आपको क्विक रिवाइज करा दिए, ध्यान रखना इनको भी। बढ़ते हैं आगे। चलिए फिर बताइए, अभी 19वें एशियाई खेल 2023 में भारत की घुड़सवारी ड्रेसेज टीम ने कितने सालों के बाद गोल्ड मेडल जीता? तो आंसर होगा 41 सालों के बाद। बात कर रहे हैं यहाँ पे एशियन गेम्स 2023 की। इस बार ये इसका 19वां संस्करण है। कब से कब तक? 23 September से लेके 8 अक्टूबर तक। कौन होस्ट कर रहा है? चाइना। चाइना के हांगझाऊ में। और इसमें जो भारतीय टीम गई थी उसे स्पॉन्सर किया था अमूल ने। और ये भी याद रखना है, इसमें उद्घाटन समारोह में भारतीय ध्वजवाहक फ्लैग बियरर दो खिलाड़ी थे, हरमनप्रीत सिंह जो कि हॉकी टीम के कैप्टन है और लवलीना बोरगोहेन जो कि बॉक्सर है। और इस बार भारतीय घुड़सवारी ड्रेसेज टीम ने गोल्ड मेडल जीता है। और इस भारतीय घुड़सवारी टीम में चार भारतीय खिलाड़ी हैं, चारों के नाम मैं आपको बताऊं तो अनुष अग्रवाल, हरदेव विपुल चेड़ा, सुदप्ति हैजला और दिव्य कीर्ति सिंह। और भारत ने 41 साल के बाद घुड़सवारी में गोल्ड मेडल जीता है। इससे पहले भारत ने 1982 में एशियन गेम्स जो हुए थे नई दिल्ली में, वहां पे गोल्ड जीता था घुड़सवारी में। उसके बाद अब जीता है इसमें। और आप कह सकते हो अभी तक एशियन गेम्स में यह हमारा तीसरा गोल्ड है। पहला गोल्ड हमने देखा था शूटिंग में आया था, फिर दूसरा गोल्ड महिला क्रिकेट टीम लेकर के आई थी और अब ये तीसरा घुड़सवारी में आया है। इसके अलावा नेहा ठाकुर नौकायान में सेलिंग में इन्होंने सिल्वर जीता है। वैसे तो हमारे पास और भी मेडल आ रहे हैं, ब्रोंज भी आ रहे हैं, सिल्वर भी आ रहे हैं, लेकिन पहले मैं आपके Current Affairs में कवर करवा रहा हूं जो गोल्ड वाले वो इंपॉर्टेंट है। बाकी लास्ट में जब ये खत्म होएगा तो मैं आपको सारे एक साथ रिवाइज करा दूंगा, लेकिन पहले गोल्ड वाले इंपॉर्टेंट हैं जो ये ध्यान रखते जाओ और बार बार जो भी इसमें इंपॉर्टेंट फैक्ट्स होंगे वो बार बार मैं आपको रिवाइज कराऊंगा, तो एंड तक हम देखेंगे ये सारे पॉइंट्स तो आपको याद ही हो जाएंगे। तो एक बार एशियन गेम्स की चर्चा करें तो पहली बार ये हुआ था 1951 में, वो नई दिल्ली में हुआ था। अभी लास्ट वाला 2018 में हुआ था इंडोनेशिया में, और हर चार चार साल में होते हैं ना, तो 2022 में होना था, लेकिन अब ये 2023 में हो रहा है। कहाँ पे? चाइना के हांगझाऊ में। और अगला वाला 2026 में कहाँ पे होगा? जापान में होगा। तो ये आप ध्यान रखना। बढ़ते हैं आगे। चलिए फिर बताइए, अभी September 2023 में ग्रीन हाइड्रोजन से चलने वाली भारत की पहली बस को अभी कहाँ से लॉन्च किया गया, या बोल सकते हो कहाँ से उद्घाटन किया, या कहाँ से हरी झंडी दिखाई? तो इसका उत्तर होगा दिल्ली। तो अभी दिल्ली के कर्तव्य पथ पर हमारे जो पेट्रोलियम मंत्री हैं हरदीप सिंह पुरी, उन्होंने देश की पहली green hydrogen fuel cell bus को अभी हरी झंडी दिखा करके रवाना कर दिया। अभी उन्होंने दो बसों को शुरू किया है और इन दो बसों को अभी ट्रायल के तौर पर शुरू किया गया है और इन बसों को शुरू किया है इंडियन ऑयल ने। अच्छा, आप मुझे बताओ अभी इंडियन ऑयल किसका टाइटल स्पॉन्सर बना था? ये आपके लिए प्रश्न छोड़ रहा हूं मैं। तो यहाँ पे इन हाइड्रोजन बसों की हम बात करें तो आपको बताइए इन बसों को शुरू करने का हमारा उद्देश्य क्या है? प्रदूषण को कम करना, या यूं कहें कि कार्बन उत्सर्जन में कमी लाना, क्योंकि ये प्रदूषण नहीं करती है, ये सिर्फ पानी का उत्सर्जन करती है, यानी कि आउटपुट में पानी छोड़ती है बस, यानी कि आउटपुट में आपको सिर्फ पानी मिलेगा।
अच्छा, यहाँ पे हाइड्रोजन से संबंधित आपने Current Affairs में प्रश्न पढ़े होंगे, तो पूरे साल भर में जो भी आपने प्रश्न पढ़े होंगे ना हाइड्रोजन से संबंधित, वो पूरे साल भर का सुपड़ा साफ करने वाला हूं मैं, उस पूरे साल भर को कवर करने वाला हूं यहाँ पे, बिल्कुल ध्यान से सुनना। पहले तो आप ये याद रखना कि भारत का नेट कार्बन जीरो उत्सर्जन का लक्ष्य क्या है, 2070, और ऊर्जा स्वतंत्रता का लक्ष्य है 2047। आपको याद होगा अभी हाइड्रोजन से चलने वाली भारत की पहली कार कौन सी थी जिनको हमारे सड़क व राजमार्ग मंत्री नितिन गडकरी जी ने लॉन्च किया था, तो आंसर होगा मिराई उसका नाम था, वो टोयोटा कंपनी की कार थी। और अगर पूछूं कि देश का पहला हाइड्रोजन ईंधन उद्योग स्थापित ये कहाँ पे किया गया, तो आंसर होगा झारखंड के जमशेदपुर में। और आप जानते ही हो भारत की पहली हाइड्रोजन से चलने वाली ट्रेन ये शुरू होगी दिसंबर 2023 तक। कहाँ पे सबसे पहले शुरू होगी, तो हरियाणा में। वैसे अगर पूछे ना कि दुनिया की पहली हाइड्रोजन से चलने वाली ट्रेन कहाँ पे शुरू हुई थी, तो जर्मनी में। और दुनिया की दूसरी और एशिया की पहली शुरू हुई थी चाइना में, शुरू हुई थी चाइना में। और अभी विश्व का पहला लिक्विड हाइड्रोजन फेरी ये नॉर्वे में शुरू हुआ था। अच्छा, भारत का पहला हाइड्रोजन इंटरनल कंबशन इंजन ये ट्रक किसने बनाया था? रिलायंस ने बनाया था अशोक लेलैंड के साथ मिलकर के। और भारत का पहला शुद्ध हरित हाइड्रोजन प्लांट कहाँ पे शुरू हुआ? असम में। और भारत का पहला बायोमास आधारित हाइड्रोजन प्लांट ये कहाँ पे स्थापित किया गया? मध्य प्रदेश के खंडवा जिले में। बाकी साउथ कोरिया ने दुनिया का सबसे बड़ा hydrogen fuel cell power plant का भी उद्घाटन किया था। अच्छा, बार बार हाइड्रोजन हाइड्रोजन कर रहे हैं हम, क्या आपको बताएं हाइड्रोजन के खोजकर्ता कौन थे? Henry Cavendish. और हाइड्रोजन के कितने आइसोटॉप्स होते हैं, समस्थानिक कितने होते हैं? इसका मतलब होता है कि परमाणु संख्या तो सेम हो उनकी, पर परमाणु भार अलग अलग हो, तो इसके तीन होते हैं। एक ये वन एच वन यानी कि प्रोटियम, वन एच टू ड्यूटेरियम और वन एच थ्री ट्राइटियम होता है। अच्छा, एक और पॉइंट याद रखना, ये एक्स्ट्रा बता रहा हूं मैं आपको, कि भारत का रिन्यूएबल एनर्जी नवीकरणीय ऊर्जा का टारगेट क्या है 2030 का? 500 गीगावाट का है, जिसमें से सोलर पावर 280 गीगावाट है और विंड पावर 140 गीगावाट है। तो इस प्रश्न में मैंने आपको मोस्ट इंपॉर्टेंट जानकारियां दी है। ये जानकारी आपको कहीं पर भी नहीं मिलेगी, और मिलेगी तो एक साथ तो आपको कहीं नहीं मिलेगी, यहाँ तक कि पेड वीडियोस में भी मुश्किल है। तो कहने की बात यह है कि बहुत मेहनत से मैं आपके लिए कंटेंट बना करके ला रहा हूँ, तो धीरे धीरे जैसे भी हो इसको याद भी करते हुए चलो। जैसे कि ये शीट आज रिपीट हुई है, अगली बार इस तरह का प्रश्न होगा, मैं ये शीट वापस से अपडेट करके आपको रिवाइज कराऊंगा। अपडेट करने से मेरा मतलब है ये जैसे आज का प्रश्न है ये इसमें जोड़ दूंगा, तो आपको याद करते हुए चलनी है। और ये तभी होगा जब आप कंसिस्टेंसी बनाए रखोगे, किसी भी दिन मिस नहीं करना है। और रिवीजन के लिए हम रिवीजन वीडियो डेली बना रहे हैं, डेली अपलोड कर रहे हैं, तो उसका फायदा जरूर उठाओ। मोस्ट इंपॉर्टेंट वीडियो है वो। ऐसा वीडियो आपको कोई बना करके नहीं देगा जिसमें हम 10 से 15 मिनट में 40 से 50 क्वेश्चन का इंपॉर्टेंट जो क्वेश्चंस होते हैं उनका रिवीजन करते हैं। वहां पे कोई कंट्री आता है, कोई ऑर्गेनाइजेशन आता है, तो वो भी मैं आपको कवर कराता हूँ, क्योंकि आप देखोगे उसी कंटेंट को दूसरे चैनल पढ़ाने में एक एक घंटा चालीस चालीस मिनट ले लेते हैं, मैं आपको 10 से 15 मिनट में दे रहा हूँ। लेकिन बस बात घूम फिर के ये आ जाती है कि बस फ्री की चीज़ की लोगों को कद्र नहीं होती। फ्री है तो लोग सोचते हैं आ ऐसा ही होगा, अगर उसे पेड कर दें तो लोग समझेंगे अरे कुछ खास होगा इसमें, तो तभी पेड है ये। तो प्लीज़ मेरी आप लोगों से तो हाथ जोड़ के निवेदन है, वीडियोस को सपोर्ट ज़रूर करा करें, इसे अपने दोस्तों तक आप ज़रूर पहुंचाएं। आपके दोस्त को तो मैं नहीं जानता हूं, वो तो आप ही जानते हैं, तो आप ही पहुंचा सकते हैं, इसीलिए मैं आपको बोलता हूं। आपको लगता है मैं डेली बोलता हूं, मैं डेली बोलता हूं, मैं डेली रिक्वेस्ट करता हूं आपसे, क्योंकि पूरे दिन भर मेहनत करके मैं आपके लिए कंटेंट तैयार करता हूं, उसके बाद वीडियोस पर रेस्पॉन्स नहीं मिलता है तो मुझे बहुत दुख होता है, डेली दुख होता है, लेकिन फिर भी मैं आपसे रिक्वेस्ट ही कर सकता हूं बस। खैर अभी बढ़ते हैं आगे। फिर बताइए भारतीय सेना 2024 में वार्षिक परेड का आयोजन ये कहाँ पे करेगी? तो आंसर होगा लखनऊ में। आप जानते हो हम हर साल भारतीय सेना दिवस मनाते हैं कब? 15 जनवरी को। और हम क्यों मनाते हैं 15 जनवरी को ये भारतीय सेना दिवस, इंडियन आर्मी डे? क्योंकि 15 जनवरी 1949 को ही फील्ड मार्शल के एम करियप्पा ये भारतीय सेना के पहले भारतीय प्रमुख बने थे, इसीलिए। और अब याद रखना कि 15 जनवरी 2024 में भारतीय सेना वार्षिक परेड का आयोजन ये कहाँ पे किया जाएगा? तो आंसर होगा लखनऊ यूपी में। और अब आप पूछोगे कि 2023 में फिर ये कहाँ पे हुआ था? तो ये हुआ था बंगलुरु कर्नाटक में। और इस बार ये पहली बार हुआ था जब ये सेना दिवस परेड ये दिल्ली के बाहर हुई थी। अच्छा, ये तो आर्मी डे की हमने बात कर ली। अब अगर एयरफोर्स डे वायुसेना दिवस की बात करें जो हम कब मनाते हैं? 8 अक्टूबर को। तो वैसे तो वायुसेना दिवस हिंडन एयरबेस गाजियाबाद यूपी में मनाते हैं। 2022 में इसे चंडीगढ़ एयरबेस में मनाया गया था और अब 2023 में प्रयागराज यूपी में मनाया जाना है। वहीं नौसेना दिवस की बात करें, नेवल डे हम मनाते हैं कब? 4 दिसंबर को। और अभी इससे तो संबंधित एक Current Affairs का प्रश्न हमने पढ़ा भी था, आपको याद होगा कि 2023 में ये नौसेना दिवस हम कहाँ पे मनाएंगे? महाराष्ट्र में जो सिंधु दुर्ग किला है वहां पे, याद आ गया होगा आपको। तो देखो बात तो हमने यहाँ पे इंडियन आर्मी की की थी, लेकिन साथ में मैंने आपको ये भी बता दिया कि इस बार का एयरफोर्स डे ये मनाया जाएगा कहाँ पे? प्रयागराज यूपी में। और नेवल डे मनाया जाएगा महाराष्ट्र में सिंधु दुर्ग किले में। आर्मी चीफ कौन है हमारे? मनोज पांडे हैं। एयर चीफ मार्शल कौन है? विवेक राम चौधरी। और नेवल चीफ हैं आर हरि कुमार। अच्छा, आप लोग मुझे बताओ हमारे अभी दूसरे नंबर के CDS, chief of defence staff, इनका नाम क्या है? क्योंकि पहले वाले तो बिपिन रावत जी थे जिनका निधन हो गया, दूसरे वाले कौन है ये आप बताओ। हम बढ़ते हैं बढ़ते हैं आगे। चलो फिर बताओ, September 2023 में पहला हल्दी सम्मेलन का आयोजन ये कहाँ पे किया गया? तो आंसर होगा मुंबई में। तो ये पहली बार हो रहा है वैश्विक हल्दी सम्मेलन।
ग्लोबल टर्मरिक मीट, इसलिए ये मैं आपको प्रश्न करा रहा हूं। और कब हुआ ये? ये 27 September 2023 को। कहां पे? मुंबई में। और इस सम्मेलन का उद्घाटन किसने किया? महाराष्ट्र के मुख्यमंत्री एकनाथ शिंदे ने। और इस सम्मेलन का आयोजन क्या था या उद्देश्य क्या था? तो हल्दी उद्योग में चुनौतियों और अवसरों पर चर्चा करने के लिए हितधारकों को एक मंच प्रदान करना, एक प्लेटफॉर्म प्रोवाइड करना इस सम्मेलन का उद्देश्य था। हल्दी से मुझे याद आता है, बताओ किस राज्य की कंदमाल हल्दी को जीआई टैग मिला था? ये मैं आपका होमवर्क प्रश्न डाल रहा हूं, इसे आप ही लोग बताएंगे इसे। और जिसको आंसर नहीं पता होते ना तो कमेंट बॉक्स में जाकर के देख लिया करो, क्योंकि आप ही लोगों में से कुछ स्टूडेंट्स होते हैं जो बहुत अच्छा एक्सप्लेन करते हैं जो भी मैं प्रश्न पूछता हूँ। तो वहां जाके अगर उनके कमेंट्स में आप आंसर जाके देखोगे तो हो सकता है दो चार जानकारी जानकारी आपको और नहीं मिल जाए। क्योंकि क्या होता है, प्रश्न के बीच में जो मैं प्रश्न आपसे पूछ लेता हूँ तो कई स्टूडेंट कहते हैं कि जो भी आप प्रश्न पूछते हो वो वीडियो के लास्ट में बता दिया करो। तो वीडियो के लास्ट में एक्चुअली मुझे याद नहीं रहता मैंने कौन कौन से प्रश्न आपसे पूछे, क्योंकि ये कोई प्री प्लान्ड तो होता नहीं है, कोई मूवी की स्क्रिप्ट तो है नहीं कि मैं लिख करके आऊंगा कि यहाँ पे ये डायलॉग बोलना है या ये प्रश्न पूछना है। मेरे को कोई भी वर्ड दिखता है, कोई भी लाइन दिखती है तो उससे संबंधित कुछ भी मेरे दिमाग में याद आता है तो मैं वो प्रश्न आपसे पूछ लेता हूँ। और लगभग ज़्यादातर मैं आपसे Current Affairs के प्रश्न पूछता हूँ जो आप ऑलरेडी पढ़ चुके हो। तो वैसे तो वो सबको याद आने चाहिए, लेकिन अगर आपको याद नहीं आ रहे हैं इसका मतलब आप में कहीं ना कहीं कमी है, या आप जब तक एक्सेप्ट नहीं करोगे दिक्कत रहेगी। इसीलिए कहता हूँ रिविजन करना स्टार्ट करो चीज़ों का। अच्छा, यहाँ पे कुछ इंपॉर्टेंट समिट सम्मेलनों का भी मैं आपको रिविजन कराऊँ। जैसे अभी हमारे जो वाइस प्रेसिडेंट हैं जगदीप धनखड़ जी, इन्होंने बांध सुरक्षा पर अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलन का उद्घाटन किया था जयपुर। फूड एग्रीकल्चर ऑर्गेनाइजेशन ने किसानों के अधिकारों पर पहली वैश्विक संगोष्ठी का आयोजन किया था भारत में, भारत में भी कहा, नई दिल्ली में। और अभी फरवरी में बारहवां विश्व हिंदी सम्मेलन का आयोजन हुआ था कहाँ पे? फिजी देश में। तो अभी तीसरा विश्व हिंदू सम्मेलन का आयोजन ये कहाँ पे होना है? 2023 में बैंकॉक में। और दिसंबर 2023 में भारत अंतर्राष्ट्रीय कपास सलाहकार समिति की इक्यासीवीं पूर्ण बैठक की मेजबानी करेगा, ये भी याद रखना। आपको याद है पांचवा विश्व कॉफी सम्मेलन का आयोजन ये हुआ भारत में, भारत में भी कहाँ? बंगलुरु में। ये पहली बार भारत में हुआ, याद रखना। और संयुक्त राष्ट्र ने पहले जल सम्मेलन का आयोजन किया था कहाँ पे? न्यूयॉर्क में। अच्छा, दुनिया की पहली मानव रोबोट प्रेस कॉन्फ्रेंस का आयोजन ये हुआ था कहाँ पे? जिनेवा, स्विट्जरलैंड में। और इंडिया मोबाइल कांग्रेस 2023 का आयोजन हुआ नई दिल्ली में, ये इसका सातवां संस्करण था। और खाद्य सुरक्षा नियामकों के वैश्विक शिखर सम्मेलन का आयोजन अभी हुआ था भारत में। तो अभी तो ये इंपॉर्टेंट समिट्स हुए, इनको ध्यान रखना। बढ़ते हैं आगे। फिर बताइए, अभी विश्व पर्यावरण स्वास्थ्य दिवस कब मनाया गया? तो आंसर होगा 26 September को। तो हर साल 26 September को वर्ल्ड एनवायरनमेंट हेल्थ डे के रूप में मनाया जाता है। तो मनुष्यों और पर्यावरण के बीच जटिल संबंधों को उजागर करने के लिए ये दिन मनाया जाता है। थीम क्या है?
Global environment public health. अच्छा, पर्यावरण से याद आएगा, एक विश्व पर्यावरण दिवस भी होता है, वर्ल्ड एनवायरनमेंट डे, जो 5 जून को मनाया जाता है। चलो अभी September के सारे डेज में आपको रिवाइज कर रहा हूँ। तो 2 September को विश्व नारियल दिवस मनाया, 5 September को इंटरनेशनल चैरिटी डे, 8 September को इंटरनेशनल लिटरेसी डे, 8 September को ही विश्व फिजियोथेरेपी डे, 9 September को world electric vehicle day, Himalaya दिवस और विश्व प्राथमिक चिकित्सा दिवस। 10 September को विश्व आत्महत्या रोकथाम दिवस, 11 September राष्ट्रीय वन शहीद दिवस, 12 September दक्षिण दक्षिण सहयोग के लिए संयुक्त राष्ट्र दिवस, 14 September नेशनल हिंदी डे, 15 September विश्व लिम्फोमा जागरूकता दिवस और अंतर्राष्ट्रीय लोकतंत्र दिवस, और 16 September को वर्ल्ड ओजोन डे और अभी अंतर्राष्ट्रीय रेड पांडा दिवस भी मनाया। 17 September को विश्व रोगी सुरक्षा दिवस, 18 September वर्ल्ड बैम्बू डे, 21 September वर्ल्ड अल्जाइमर डे और अंतर्राष्ट्रीय शांति दिवस, और अभी 23 September को अंतर्राष्ट्रीय सांकेतिक भाषा दिवस मनाया था। और September को हम पोषण माह के रूप में मना रहे हैं, ये भी ध्यान रखना। बढ़ते हैं आगे। फिर बताओ, अभी September 2023 में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के सलाहकार कौन बने? तो आंसर होगा अमित खरे। तो वैसे अभी वर्तमान में यही प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के एडवाइजर हैं, सलाहकार हैं, और अभी इन्हें फिर से नियुक्त कर दिया गया प्रधानमंत्री के सलाहकार के रूप में। और आप कह सकते हो ये उनका दूसरी बार सेवा में विस्तार हुआ है। आप जानते हो भी नैस्कॉम के उपाध्यक्ष बने थे सिंधु गंगाधरन। वैसे नैस्कॉम के अध्यक्ष कौन है? राजेश नाम्बियार, ये भी नए बने थे। UIDAI के CEO बने अमित अग्रवाल और बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्स के डायरेक्टर जनरल बने नितिन अग्रवाल, इनका नाम है। तो ये दोनों अग्रवालों में कंफ्यूज मत हो जाना। हम बढ़ते हैं आगे। फिर बताओ, अभी हाल ही में यूनिक्लो इंडिया ने किसे अपना ब्रांड एम्बेसडर बनाया? तो आंसर होगा कैटरीना कैफ। तो जापानी कपड़ों की फेमस कंपनी है यूनिक्लो और उसी ने अभी कटरीना कैफ को भारत में अपना पहला ब्रांड एम्बेसडर बनाया है। अच्छा, कुछ और ब्रांड एम्बेसडर्स मैं आपको रिवाइज कर रहा हूँ जो न्यूज में रहे थे, जैसे कि अभी भारत की प्रमुख फैशन ब्रांड है डब्ल्यू, उसकी ब्रांड एम्बेसडर बनी थी अनुष्का शर्मा। स्वराज ट्रैक्टर के बने थे ब्रांड एम्बेसडर महेंद्र सिंह धोनी। वैसे इससे पहले महेंद्र सिंह धोनी ये गरुड़ एरोस्पेस के भी बने थे, नावी के भी बने थे और वायाकॉम 18 के भी बने थे। और अभी चुनाव आयोग ने अपना नेशनल आइकॉन बनाया था सचिन तेंदुलकर को। और अभी सचिन तेंदुलकर, इनको महाराष्ट्र सरकार ने मौखिक स्वच्छता अभियान के लिए स्माइल एम्बेसडर भी बनाया था। और अभी सेवलॉन इंडिया ने दुनिया का पहला हैंड एम्बेसडर ये सचिन को ही बनाया। और अभी जानते हो इन्फोसिस ने ग्लोबल एम्बेसडर बनाया था दो खिलाड़ियों को। दो टेनिस के खिलाड़ी हैं, एक राफेल नडाल हैं जो स्पेन के हैं और इगा स्वेटे जो पोलैंड की हैं। बीपीसीएल के ब्रांड एम्बेसडर बने थे राहुल द्रविड़ नाम है। और जो आईसीसी वर्ल्ड कप 2023 जो हो रहे हैं भारत में, इसका ब्रांड एम्बेसडर बने थे शाहरुख खान। और यूनिसेफ इंडिया ने बाल अधिकारों के लिए भी राजदूत बनाया था इसी साल आयुष्मान खुराना को। और सौरव गांगुली यह भी बंधन बैंक के, त्रिपुरा पर्यटन के और ड्रीम सेट गो के ब्रांड एम्बेसडर बने थे। और स्मृति मंधाना यह भी गल्फ ऑयल इंडिया और गुवी की ब्रांड एम्बेसडर बनी थी। और रवि शास्त्री ये फैनकॉर्ड के ब्रांड एम्बेसडर बने थे।
और अभी एक लुब्रिकेंट ब्रांड है मोबिल, इसके ब्रांड एम्बेसडर बने थे ऋतिक रोशन। तो ये अभी 2023 के सारे मैंने आपको रिवाइज करा दिए ब्रांड एम्बेसडर, इनको ध्यान रखना। बढ़ते आगे। फिर बताइए, अभी September 2023 में जापानी ग्रैंड प्री का खिताब किसने जीता? तो आंसर होगा मैक्स वर्स्टैपन। फिर से फुल फॉर्म में आ गए, रेड बुल के ड्राइवर हैं मैक्स वर्स्टैपन, नीदरलैंड के रहने वाले हैं और अभी जापानी grand prix formula one race को इन्होंने जीत लिया। आपको बताया भी लगातार यही जीतते हुए आ रहे थे, लेकिन इससे पिछले वाला सिंगापुर ग्रैंड प्री उसको कार्लोस सेंज ने जीत करके इनकी लगातार जीत को तोड़ दिया था। कार्लोस सेंज भी याद रखना, सिंगापुर ग्रैंड प्री को जीता उन्होंने, वो फेरारी के ड्राइवर हैं। और आपको क्या बताऊं, यहाँ से दो पॉइंट बता रहा हूं, ध्यान रखना। अभी एक तो भारत में पहली बार मोटो जीपी रेस का आयोजन हुआ था, कहाँ पे? ग्रेटर नोएडा के बुद्ध इंटरनेशनल सर्किट में। और उसको किसने जीता था? मार्को बेचेजी ने जीता था, वो इटली के रेसर हैं। और अभी याद रखना, भारत और दक्षिण एशिया का पहला नाइट स्ट्रीट रेसिंग सर्किट ये बनेगा कहाँ पे? चेन्नई में। ध्यान रखना, ये बढ़ते हैं आगे। फिर बताओ, अभी September 2023 में चौवन एकलव्य मॉडल आवासीय विद्यालयों में अमेजन फ्यूचर इंजीनियर प्रोग्राम का कौन सा चरण शुरू हुआ? तो आंसर होगा दूसरा चरण। तो याद रखना, अभी आदिवासी छात्रों को सशक्त बनाने के लिए भी केंद्र सरकार ने भारत के चौवन एकलव्य मॉडल आवासीय स्कूलों में, जिसे आप ई एम आर एस बोलते हो, अभी यहाँ पे अमेजन फ्यूचर इंजीनियर प्रोग्राम का भी दूसरा फेज, दूसरा चरण शुरू हुआ है। इसमें क्या होगा? इसमें बच्चों के कोर्सेज में एडवांस ब्लॉक प्रोग्रामिंग और एआई यानी कि आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस पाठ्यक्रम शामिल किया जाएगा और कक्षा छह से लेकर दसवीं तक के छात्रों को कंप्यूटर साइंस और एआई कंसेप्ट को सिखाया जाएगा। ईआरएमएस का नाम तो आपने जरूर सुना होगा, अभी इसकी वैकेंसी भी आई है, हो सकता है आप में से भी बहुत से लोगों ने भरी हो। तो अगर भरी है आपने वो वैकेंसी तो ये प्रश्न को मार्क कर लेना, ये इंपॉर्टेंट प्रश्न है। तो गाइज ये था आज का आपका Current Affairs का सेशन, कैसा लगा आपको? और हाँ, अगर आप में से कोई स्टूडेंट इस सेशन को वेरी फर्स्ट टाइम देख रहे हैं, पहली बार, तो आप तो खास तौर पे मुझे जरूर बताना कि आपको सेशन कैसा लगा, ताकि आपके कमेंट करने से मुझे ये भी पता चल जाए कि कोई न्यू स्टूडेंट हमसे जुड़ रहे हैं या नहीं जुड़ रहे, और जुड़ रहे हैं तो वो कौन है। बाकी क्विज और PDF आपको मिली जाएगी crack exam एप्लीकेशन में, और फोर्थ वीक का वीकली Current Affairs वाला वीडियो आज शाम को अपलोड होगा, तो देखना मत भूलिएगा। तो अभी चलो कल के Current Affairs का भी मैं आपको रिवीजन करवा दूं। तो पहला प्रश्न आपसे पूछा था, वीरांगना दुर्गावती टाइगर रिजर्व ये किस राज्य का नवीनतम टाइगर रिजर्व बना? तो आंसर होगा मध्य प्रदेश, मध्य प्रदेश का सातवां बना। भारत के बाहर दुनिया का दूसरा सबसे बड़ा मंदिर कहाँ बना? तो अमेरिका में। उन्नीसवीं एशियाई गेम्स में भारत ने पहला स्वर्ण पदक किस खेल में जीता? शूटिंग में जीता। और उन्नीसवें एशियाई खेल 2023 में भारत की महिला क्रिकेट टीम ने फाइनल में गोल्ड जीता, किसे हरा के? श्रीलंका। हर साल भारत में 25 September को किसकी जयंती पे अंत्योदय दिवस मनाया जाता है? तो आंसर होगा पंडित दीनदयाल उपाध्याय।
फिर पूछा भी किसने मोटो जीपी इंडियन ग्रैंड प्री 2023 का खिताब जीता? मार्को बेचेजी, इटली के हैं। एशियन डेवलपमेंट बैंक के उपाध्यक्ष बन गए कौन? भार्गव दास गुप्ता। और यहाँ पे ये भी मैंने आपको बता दिया था, संजीव मंत्री, ये आईसीआईसीआई लोम्बार्ड जनरल इंश्योरेंस के एमडीसीओ बन गए। इन्होंने स्थान लिया है भार्गव दास गुप्ता का। यहाँ पे एक ही प्रश्न में मैंने आपको दो प्रश्न कराए थे, याद रखना उसे भी। अब भारत ड्रोन शक्ति 2023 प्रदर्शनी का आयोजन कहाँ पे किया गया? उत्तर प्रदेश में। और किस देश के पूर्व राष्ट्रपति जियोर्जियो नेपोलिटानो का निधन हो गया? इटली। और फिर आखिरी प्रश्न था कि ओडीआई क्रिकेट टीम में 3000 छक्के लगाने वाली पहली टीम बन गई कौन? भारत। और एक बार फिर याद दिला रहा हूँ, वीडियो को लाइक नहीं करा, लाइक कर देना यार, और दोस्तों के साथ में शेयर जरूर करना प्लीज। चलो अभी कल का होमवर्क प्रश्न देखते हैं और सेशन एंड करते हैं। कल आपसे पूछा था कि अंतर्राष्ट्रीय मिर्गी दिवस एपिलेप्सी डे कब मनाते हैं, तो ये एक्चुअली में फरवरी के दूसरे मंडे को मनाया जाता है, तो इस बार तो हमने तेरह फरवरी को मनाया, ध्यान रखना। आप सभी ने प्रश्न का बिल्कुल सही उत्तर दिया। अब ये रहा आज का आपका होमवर्क प्रश्न।